Welcome friends, Indian navy ने रिसेंटली अपना इंसाइन चेंज किया है, तो आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जिन लोगों को इंसाइन के बारे में नहीं पता, मैं वो बता देता हूँ। देखिए, एक तो हमारा नेशनल फ्लैग होता है जो आप लेफ्ट साइड पे देख सकते हैं। अब राइट साइड पे देखिए, वो है नेवी का फ्लैग। नेवी के फ्लैग में क्या होता है, नेशनल फ्लैग के साथ एक अपना एक साइन डाला जाता है, तो उसे ही हम इंसाइन बोलते हैं। तो अब ये जो था लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, ये पहले था अभी, और रिसेंटली जब जो चेंज हुआ राइट साइड पे आप वो देख सकते हैं। अब इसको चेंज करा क्यों गया है, देखिए फ्रेंड, पहले हम नए को समझते हैं। देखिए, नए में एक हमारे पास एक नेशनल फ्लैग है, ठीक है। दूसरा आप देख सकते हैं जो गोल्डन ब्लू ब्लू कलर का ऑक्टागन शेप में है ये। तो ये इसकी सिग्निफिकेंस क्या है जो नया ये ऑक्टागन इसमें डाला गया है गोल्डन ब्लू कलर का। देखिए, इसमें जो ब्लू कलर है वो तो सिग्निफिकेंट वाटर को सिग्निफाई कर रहा है, क्योंकि नेवी जो है वो वाटर के अंदर रहती है, इसलिए। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑक्टागन इसमें डाला गया है गोल्डन कलर का, वो डाला गया है एक्चुअली छत्रपति शिवाजी महाराज की जो सील होती थी उससे उठा के इसमें डाला गया है। ऐसा क्यों? देखिए, ऐसा माना जाता है क्योंकि छत्रपति शिवाजी ने ही सबसे पहले इंडिया में नेवी की शुरुआत करी थी, तो उनको इंस्पायर होके और उनको ट्रिब्यूट देने के लिए भी आप कह सकते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ने इसको इस पर indian navy के इंसाइन के बनाया है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, ये प्रेजेंट indian navy का इंसाइन है और एक तरफ है छत्रपति शिवाजी महाराज का, वो भी ऑक्टागन शेप है, गोल्डन कलर में है, इसलिए इसको वहाँ से इंस्पायर होके इसमें डाला गया। अब इसमें और क्या चीज़ें इसके अंदर हैं, देखिए, एक इसमें आपको दिखेगा सबसे ऊपर नेशनल एम्बलम दिखेगा हमारा अशोक स्तंभ, ठीक है। और अगली चीज़ इसमें आपको दिखेगा एक सेल का साइन है इसमें। और सबसे इम्पोर्टेंट जिसमें आप सबसे नीचे देख सकते हैं वो क्या है, शम नो वरुणा लिखा है। अब इसको हिंदी में नहीं कहेंगे, इसको हम कहेंगे देवनागरी, जो हिंदी और संस्कृत की कॉमन लिपि है। तो देवनागरी में लिखा गया है शम नो वरुणा, मतलब क्या है कि लॉर्ड ऑफ वाटर, यानी कि वरुण देव कह सकते हैं हम, बी ऑस्पिशियस ऑन अस, वो हमें हमें शक्ति प्रदान करते रहें। तो ये indian navy का मोटो इस पर लिखा गया। अब एक्चुअली इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, जो एट की एक और सिग्निफिकेंस क्या है, एट का मतलब एक तो एट डायरेक्शंस होती हैं, आपको पता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट जो मेन कार्डिनल डायरेक्शंस हैं, और उनके बीच की inter cardinal directions north west, north east, south east, south west. तो ये सिग्निफाई इसको करता है ऑक्टागन। अब जो पहले हमारे पास था, ये आप देख सकते हैं, ये था, इसमें कुछ आप देख सकते हैं अभी क्या है इसमें और इसको चेंज करा क्यों गया है। देखिए, इसमें एक इंडियन फ्लैग आपको दिखेगा, एक रेड कलर का प्लस का साइन दिखेगा, उसको हम बोलते हैं सेंट जॉर्ज क्रॉस। वो भी एक सेंट जॉर्ज भी एक नेवी के ऑफिसर थे, तो ब्रिटिशर्स ने उन्हीं के बेस पे इसको, इस साइन को इसमें डाला था। तो अब इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ने अब उसको चेंज करके छत्रपति शिवाजी के महाराज के साइन को डाला है, क्योंकि उन्होंने शुरुआत करी थी।
अब फ्रेंड्स हम इसकी हिस्ट्री थोड़ी जान लेते हैं कि indian navy के ensign क्या क्या रहे हैं। देखिए, सबसे पहले 1879 में जब ब्रिटिश राज था हमारे ऊपर तो उस टाइम पे indian navy सबसे पहले ensign बनाया गया था, जिसमें देखिए इसमें उनका एक फ्लैग था सबसे ऊपर यूनियन जैक और अलग अलग साइन यहाँ पे आते रहे थे। चेंज होते रहे थे, होते रहे थे, फिर जब 1947 आया था, आप देख सकते हैं, तब भी अभी इंडिया का फ्लैग इसमें नहीं आया था हमारे पास। इंडिया का फ्लैग सबसे पहले देखिए, अब 1950 में जाके आया था। तो उसके बाद ये चेंज होते रहे अलग अलग और फाइनली जाके आज जो हमें मिला है ये, जो प्रेजेंट ensign है, आज आईएनएस विक्रांत एक एयरक्राफ्ट कैरियर होता है वो नेवी का, उसके ऊपर इसको झंडे को फहराया गया। ऐसा क्यों किया गया? वही कि कॉलोनियल जो ब्रिटिशर्स का साइन था उसको हटा के इंडिया का भी एक्चुअल अपनी हेरिटेज है उसको दर्शाने के लिए इस साइन को डाला गया। अब मेन आपको चीज़ें इसमें याद क्या रखनी है देखिए। एक तो सबसे पहला ensign कब आया 1879 में, दूसरा सेंट जॉर्ज क्रॉस सबसे पहले इस पर डाला गया ब्रिटिशर्स द्वारा 1928 में। इंडिया का नेशनल फ्लैग सबसे पहले कब आया? 1950 में 1947 में नहीं आया था। और फाइनली अशोक स्तंभ जो आप पूछ सकते हैं कोई तो सबसे पहले 2001 में अशोक स्तंभ नेवी के ensign के ऊपर आया था। तो तो thank you friends, उम्मीद है आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस को जानने के लिए MANI GURUKUL को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.